दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको bakre ke pota चूने से कैसे साफ करें यहाँ पे बताऊंगी। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने बकरे का एक पोटा लिया है, उसके बाद यहाँ पे है कोटी, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है फेफड़ा, उसके बाद आती। यहाँ पे बकरे का पूरी pachauni का थान है। उसके बाद हमें चाहिए चूना। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, पोटे पे अच्छे से लगाएंगे चूना। चूना थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा करके लगाएंगे, तो हम पूरे में अच्छे से लगा देंगे चूने को। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, चूनों को अच्छे से लगाएंगे, जैसे लगाते जाएंगे वैसे छूटते भी जाएगा। तो हम इसको अच्छे से लगाएंगे, दोनों में लगा देंगे, कोटी में भी अच्छे से लगा देंगे चूने को। तो ये देखिए, इसकी कोटी कोटी जो होता है दोस्तों, उसको खोल के अच्छे से आपको साफ करना होगा। जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि इसमें बहुत सारी गंदगी है। अगर आपको इसको गर्म पानी से साफ़ करना है तो मैंने उसका भी वीडियो बनाया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए हुए बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो हम चाकू से इस तरह से रगड़ के साफ़ करेंगे, हल्के हाथों से रगड़ेंगे, नहीं तो ये क्या है फट जाएगा। चाकू से हम रगड़ेंगे तो धारदार चाकू रहेगी तो। तो ये देखिए, हाथ को बचाते हुए दोस्तों ये थोड़ा अजीब लग रहा है देखने में, पर अगर आप गर्म पानी से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसे भी बहुत अच्छे से ये साफ़ हो जाता है। और हम तुरंत पानी नहीं डालेंगे जब तक कि ये अच्छे से साफ़ ना हो जाए। अगर हम पानी डाल देंगे तो चूना सब छूट जाएगा और उसके बाद ये अच्छे से साफ़ नहीं होगा। तो इसको हम हाथ से ही रगड़ के साफ़ करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं इस तरह से। इसको हम चाकू से नहीं रगड़ सकते हैं दोस्तों। तो इसको हम अलग अलग एक एक भाग करके साफ़ करेंगे। दोस्तों, इसको हम ऐसे रगड़ते रहेंगे हल्के हल्के हाथ से। आप सोच रहे होंगे कि हाथ में चूना काटेगा तो नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है, काटेगा नहीं चूना। आप तुरंत इसको साफ़ करने के बाद हाथ को अच्छे से साबुन से धो लेंगे तो चूना अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये अच्छे से साफ़ हो गया, जिसमें हम पानी को अच्छे से डालेंगे और इसको अच्छे से दो चार पानी से धो करके साफ़ करेंगे रगड़ते हुए। तो इसको हम पानी से बहुत अच्छे से धोएंगे क्योंकि इसमें चूना है दोस्तों, तो इसलिए इसको जितना अच्छा से हो पाए उतना अच्छा से इसको हम साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसको अच्छे से पानी से साफ़ कर ली हूँ दोनों को। ये देखिए दोस्तों, ये भी प्रोसेस अच्छा है चूने से साफ़ करने वाला पोटा, पर गर्म पानी से भी साफ़ करने का दोनों ही आसान है, पर आपको जो सही लगे उससे आप साफ़ कीजिए। तो अब हम दोस्तों यहाँ पे आपको आती भी साफ़ करना बता देती हूँ कि आती को आप कैसे साफ़ करें। तो हम एक आती उठाएंगे, उसके बाद एक कोई पतली सी गोदी लेंगे, उसको हम इस तरह से इसमें करेंगे जैसे कि ये अच्छे से पलट जाएगी। तो आप देख सकते हैं, इसको छोड़ेंगे नहीं गोदी को दोस्तों, उसको पकड़ के रखेंगे, उसका आगे वाला भाग इस तरह से पकड़ेंगे, फिर गोदी छोड़ेंगे। ये देखिए निकाल देंगे, इसको हम इस तरह से पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें भी कितनी गंदगी है, इसे भी हमें अच्छे से साफ़ करना है। तो इसको हम पानी से अच्छे से साफ़ कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से रगड़ते हुए साफ़ करेंगे जैसे कि अच्छे से साफ़ हो जाए। तो ये देखिए, इसको भी दो तीन पानी से अच्छे से धो करके साफ़ करेंगे हम।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको दो तीन पानी से अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया। इसको हम किसी अलग बर्तन में रख लेंगे। इसी तरह से हम दूसरा भी साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हम पतली वाली आती साफ़ करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और आगे वाले भाग को हम खींचते रहेंगे इस तरह से। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको इसको बनाने का तरीका नहीं बताऊँगी क्योंकि मैं आपको इसको नेक्स्ट वीडियो में इसका बनाने का तरीका बताऊँगी। तो यहाँ पे देखिए, इसको यहाँ पे मैं आपको साफ़ करने का तरीका बता दे रही हूँ कि आप इसे कैसे साफ़ करें। तो दोस्तों, इसको जो अंदर वाला भाग है छोड़ेंगे नहीं, इसको खींचेंगे पकड़ के इस तरह से। दोस्तों, आप जब भी पचौनी घर पे ले आए बनाने के लिए तो उसे आपको साफ़ करना मेन ज़रूरी होता है क्योंकि मेन गंदगी उसमें बहुत सारा होता है। तो इसलिए इसको अच्छे जितना अच्छा साफ़ कर पाएँ उतना अच्छा साफ़ करें। अगर अच्छे साफ़ नहीं रहता है तो बनता नहीं अच्छा है, स्मेल बहुत आता है। तो ये देखिए, इसको इस तरह से हल्के हाथ से रगड़ेंगे जैसे कि इसमें जो भी गंदगी है वो सब साफ़ हो जाए। पानी से अच्छे से साफ़ करेंगे हम। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया, रख लेंगे किसी बर्तन में। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने सारी पचौनी को धो करके साफ़ कर लिया है। तो आपको दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।